वो नहीं चाहते कि तू खबर की तह तक पहुंच क्योंकि खबरों की इन ही गहराईयों में छिपा है राजमी जी का असली खेल यूस चक्र खबर की गहराईयों को टटोटा तो बकॉल राहूल गांधी जब उन पर निजी हमले होते हैं तो वो भविष्च के लिए उनका मार्क दर्शन करते हैं उनके लिए गुरू साबित होते हैं यानि कि ये करो वो मत करो राहूल गांधी ने जब से भारत जोड़ो यातरा शुरू की है भारतिये जनता पार्टी और उनका प्रचार तंत्र उन पर निजी हमले तेज कर रहा है और आज राहूल गांधी का ये दर्द एक प्रेस कॉंफरेंस में सामने छलका राहूल गांधी की कई और बाते सामने उभर कर आई मगर ये ना भूले कि आज सुमवार है और कोई मामुली सुमवार नहीं है आज सियासत का सुपर सुंबा रहे हैं और वो इसलिए क्योंकि गुजरात के अंदर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी भी राली कर रहे हैं अर्विन के जिवाल भी राली कर रहे हैं और प्रधान मंत्री के सिकेंड इन कमांड यानि की ग्रह मंत्री अमिट शाह भी अपना दमखम दिखा रहे हैं एक ऐसे चुनावों में जहां देश के तीन दिगज जानियारविन के जिवाल प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और अमिट शाह गुजरात में अपनी पूरी ताकत जोक रहे हैं राहूल गांदी क्या कर रहे हैं वो भारत जोडो यात्रा निकाल रहे हैं कुछ लोग इसके आदर श्वाद से सहमत नहीं हैं कुछ लोग ये कह रहे हैं खासकर राहूल गांदी के आलोचक की आखिर राहूल गांदी को क्या जरूरत है भारत जोडो यात्रा निकालने की एक देश में जो बटकर रहना चाहता है एक ऐसा देश जिससे पूरी तरह से prime time news debates में जिस तरह के जहर का प्रचार प्रसार होता है वो देश उससे पूरी तरह से brainwash हो चुका है राउल गांदी ऐसे देश में भारत जोड़ो यात्रा करना चाहते हैं मगर इस भारत जोड़ो यात्रा के दौरान उन पर निजी हमले बहुत तेज हो गए निजी हमले ही नहीं बलकि साज़िशों का दौर शुरू हो गया है मैं आपके सामने एक मिसाल पेश करना चाहता हूँ इसी मद्ध प्रदेश में राहूल गांधी की जब यात्रा निकल रही होती है तो राज के मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान और भारतिये जनता पार्टी के जूट तंतर आईटी तंतर का मुखिया अमित मालविये जो है वो एक आरोप लगाते हैं वो एक विडियो सामने लेकर आते हैं और कहते हैं कि राहूल गांधी की भारत जोड़ यात्रा में पाकिस्तान जिन्दाबाद के नारे लगे अब वो मुद्दा कहा गया कोई नहीं जानता दोस्तों बात वहाँ नहीं रुकी जब प्रियंका गांधी शामिल हुई थी तब भाजपा का प्रवक्ता गौरव भाटिया प्रियंका गांधी के बेटे तक पर हमला बोल रहा था और कह रहा था कि इस तस्वीर में देखे कॉंग्रिस का भावी अध्यक्ष है यानि कि भाजपा जो है वो साज़िशों के तहट इस तरह की बाते करती है और फिर निजी हमले भी करती है और ये ना भूलें जब प्रियंका गांधी वाडरा इस स्यात्रा में शामिल नहीं हुई थी तब देश के सूचना और प्रसारन मंत्री अनुराक ठाकुर ने क्या कहा था अनुराक ठाकुर ने कहा था कि प्रियंका गांधी का ना जाना इस बात का प्रमान है कि भाई और बहन की रिष्टे खराब हो चुके हैं यानि कि एकता कपूर के सीरिल से पूरी तरह से प्रेरित होके अनुराग ठाकुर जो है ये बयान दे रहे थे आज राहूल गांदी से सवाल पूछा गया कि जब आप पर निजी हमले होते हैं तो इसका आप पर क्या असर पड़ता है क्या कहा राहूल गांदी ने आप खुद सुनिये बीजेपी की प्रॉब्लम क्या है मैं आपको बता देता हूँ प्रॉब्लम ये है और इस यात्रा ने इसको मैं कह सकता हूँ छोटी तरीके से दिखाया है बड़ी तरीके से नहीं दिखाया है छोटी तरीके से दिखाया है कि अभी मैंने शुरूआत किये बीजेपी का प्रॉ कि दारों करोर र Dolin Red चाफ हैjob है कि मेरी इमिज को खराब करने में लगा दिए और मेरि इक यहाँ पर उन्हें पे इमिज बना दिए अब लोग सोचते हैं कि यह मेरे लिए ज़्पन दायक हैं में एक्टेनि यह मेरे लिए फायदेमंद है क्यूं? क्यूंकि सच्चाई मेरे हाथ में है और सच्चाई को छुपाया नहीं जा सकता है तो जितना पैसा ये मेरे इमेज को खराब करने में डालेंगे उतनी शक्ती वो मुझे दे रहे है उतना maneuvering room वो मुझे दे रहे है आप देखना क्यूंकि सच्चाई को छुपाया नहीं जा सकता दबाया नहीं जा सकता और जहां तक personal attacks की बात है personal attacks इसलिए आते हैं क्यूंकि व्यक्ति राजनेतिक position लेता है अगर आप बड़ी शक्तियों से लड़ोगे तो personal attack आएगा अगर आप किसी शक्ति से लड़ नहीं रहे हो अगर आप ऐसी float कर रहे हो तो personal attack नहीं आएगा तो मैं जानता हूँ जब मेरे पर personal attack आता है तो मैं सही काम कर रहा हूँ मैं सही direction पे चल रहा हूँ तो एक तरह तरीके से यह जो personal attack होती है यह जो पैसा बीजेपी मेरे इमेज को खराब करने में डालती है, यह एक प्रकार से मेरा गुरू है, यह में जो सिखाता है कि भैया इधर जाना है, इधर नहीं जाना, उधर जाना है, क्योंकि लड़ाई क्या है? लड़ाई जो आपके सामने खड़ा है, लड़ाई उसकी सोच को गहराई से समझने की है, ठीक है? और मैं आस्ते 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 आस्ते, RSS और BJP की सोच को बहुत गहराई से समझ लगा हूँ, तो लड़ाई में मैं आगे बढ़ रहा हूँ, और अगर आ कई लोग इस जवाब को बहुत ही आइडिलिस्टिक बता सकते हैं, बहुत ही आदर्शवादी बता सकते हैं। जाहिर सी बात है, ये फैसला जनता को करना है, कि एक तरफ एक ऐसा मॉडल है उसके सामने, जो हर कीमत पर चुनाव जीतना चाहता है। जैसे मैंने कहा न, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को हर रोज चुनावी राली करने की जरूत नहीं है, मगर वो हर रोज चुनावी राली करते हैं। यहां तक कि जब गुजरात में मोर्वी पुल हादसा होता है तो तीन दिन बाद राजकी शोक की घोशना होती है प्रधान मंत्री खुद पौने दो दिन बाद वहां पहुशते हैं उन्हें तुरंच जाना चाहिए तक कियो क्योंकि उस पौने दो दिन में गुजरात के अंदर तीन चुनावी सभाई थी और राजस्थान के अंदर भी चुनावी सभाई थी प्रधान मंत्री नरेंडर मोदी ने उन चुनावी सभाओं की कुर्बानी नहीं दी उन्होंने उसमें शिर्कत की और बाद में मौर्वी के पास गए बाद में उन्होंने मौर्वी के दर्द को सुना अन्सुना किया राहुल गान्दी का मुकाबला ऐसी शक्सियत के साथ है राहुल गान्दी का मुकाबला ऐसे तंत्र के साथ है और यही वज़ा है कि राहूल गांदी इस बात को बहुत भी जानते हैं कि उनका मुकाबला कितना कठिन हुआ जा रहा है कल उन्होंने एक सभा को संबूद किया दोस्तों और उन्होंने कहा कि जो मीडिया आपके सामने है वो आपके मुद्दों कभी नहीं उठाएगा वो किसानों गरीबों दलितों कुछलों के मुद्दे नहीं उठाएगा उसकी प्राथमिक्ता साफ है विराट कोली ने कब चौका मारा एश्वर आयराय ने क्या कपड़े पहने शाहरुख खान ने क्या बोला सुनी राहूल गांधी क्या कह रहे हैं मैंने हमारे प्रेस के मित्रों की बात की इनके सामने हम बात उठाते हैं इनसे कहते हैं देखो जनता के मुद्दे उठाओ नहीं हम कहते हैं भाईया जंता के बुदे उठाओ बेरोजगारी की बात करो हम इनसे कहते हैं बेरोजगारी की बात करो किसानों की बात करो मजदूरों की बात करो और ये कहते हैं देखो देखो अश्वरे अनलाय ने क्या कपड़े पेने हुए हम कहतें बहिया किसान भूका मर रही है यह कहतें देखो शारुख खान ने क्या बोल दिया हम कहतें बहिया करजा माफी करनी चाहिए यह कहतें देखो क्रिकेट का कैसा अच्छा मैच हुआ मज़ेदार विराट कॉली ने कैसा चुक का मारा तो इनका काम और इनकी गलती नहीं है इनका काम जनता का जो ध्यान है उसको हटाने का है इनका काम असली काम जो लोकतंत्र का होता है जो काम हम लोकसभा विदानसभा में करने की कोशिश करते हैं उनका असली काम वो है मगर आप जानते हैं असली बात उसके बाद राहूल गानी ने कही उन्होंने कहा कि इस मीडिया को साफ तोर पर कहा गया है कि भारत जोड़ो यात्रा को नहीं दिखाना है और अगर दिखाना है तो सिर्फ बदनाम करने के लिए राहूल का ये दर्ध भी सामने जहलका कि तमाम म्यूस चैनल्स में सिर्फ प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी की शकल दिखाई जाती है जो हकीकत है जी हाँ उससे फरकनी की बिल्कुल ज़रूत नहीं क्योंकि आप इस बात को बखुबी जानते हैं आप जो दर्शक हैं इस बात को बखुबी जानते हैं कि कितना टाइम राहूल गांदी की भारत जुड़ो यात्रा को दिया जाता है और कितना समय प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी का गुणगान करने के लिए किया जाता है सुनिए राहूल ने क्या कहा अब आप ये मत समझें कि मैं इनकी बुराई कर रहा हूँ ये बिचारों कि कोई गलती नहीं है कोई गलती नहीं है इनके यहां पर पीछे लगाम बान रखिये इनको ये देखो ये मुश्कुरा रहे हैं इनको बताय जाता है कि भाया देखो भारत जोड़ो यात्रा चलि है इसके बारे में कुछ बोलना नहीं गलती से भी मत बोल देना मगर इनकी गलती नहीं हे क्यूंकि कंट्रोलर इनके हाथ में नहीं है जैसे आप रात को आप सोचते हो गई बहया टीवी देखते हो और आप सोचते हो भहिया चैनल बदलेंगे चैनल बदलेंगे पहले चैनल पे मोदी जी दूसरे पे मोदी जी तीसरे पे मोदी जी चोथे पे मोदी जी पाँच में मोदी जी छटे पे अमिद्शा जी जहां देखो कभी अमिद्षा जी, कभी योगी जी, कभी शिवराज चोहान जी, कभी मोधी जी, कभी अश्वरे राए, कभी अजे देवगुन, मगर किसान का चेहरा उसके फटे हुए हाथ आपको टेलिविजन पे नहीं दिखने वाले, मजदूर के आंसू टेलेविजन पे नहीं दिखने वाले तो जैसे मैंने कहा ना राहूल गांदी की चुनोती बे तहाशा मुश्किल है एक तरफ एक पूरा प्रचारतंतर जिसका जिक्र उन्होंने कारकरम की शुरुवात में किया और आपको याद होगा इसी मंच पर मैंने आपको बताया था कि राहूल गांदी की छवी को बरबाद करने की कोशिश आज या कल से नहीं हो रही है इसकी नीव साल 2010 में रख दी गई थी और इसके पीछे वो वकील था जो आउद्यों की घरानों का कॉर्परेट लॉयर था और बाद में मोदी सरकार में वो एक बहुत बड़े मंत्री भी बने आज वो हमारे बीच जीवित नहीं है किस तरह से उन्होंने अपने पसंदीदा संपादकों को सामने बिठाया किस तरह से उन्हें कुछ ओद्योंगिक घरानों से एक संदेश मिला हुआ था कि उन्हें राहूल गांधी की छवी को बरबाद करना है और उसकी वज़ा क्या थी उसकी वज़ा ये थी कि उडिसा में नियामगिरी प्रकरण सामने उभर कर आता है जब एक ओद्योगिक समू वहाँ पर खनिज संपदा को एक्स्प्लोइट करना चाहता है राहूल गांदी उस वक्त आदिवासियों के साथ खड़े थे वेदान्त गुट के साथ नहीं कड़े थे वेदान्त ओद्योगिक समू के साथ नहीं कड़े थे और तभी से इस देश के धन्ना सेट समझ गए थे कि उनके लिए आने वाला वक्त मुश्किल हो सकता है और तभी इस नीव को रखा गया था और दूसरी तरफ राहुल गांदी बार-बार जिक्र करते हैं इस देश में काम कर रही institutions, संस्थाएं चाहे वो चुनाव आयोग हो, चाहे वो ED हो, चाहे वो CBI हो, चाहे इस देश का मीडिया हो मैं आपको एक छोटी सी बात दिखाना चाहता हूँ, उल्टा प्रधान मंत्री का एक बयान सुनाना चाहता हूँ इस बयान में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी एक समुदाय विशेश को बगएर नाम लिए, उन्हें आतंकवाद से जोड़ रहा है और न सिर्फ ये कह रहे हैं, बलकि वो ये भी कह रहे हैं कि देश का विपक्ष, खासतोर पर कॉंग्रिस आतंकवादी समर्थक है क्या चुनाव आयोग जागा? बिल्कुल भी नहीं और विडंबना देखिए कि इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ अभी कुछी दिनों पहले चुनाव आयोग की पांच जजों की खंड़ पीट बैठी थी चुनाव आयोग की निश्पक्षता पर चर्चा करने के लिए कुछी दिनों में फैसला भी सामने उभर कर आ जाएगा वो चुनाव आयोग जो चाहे प्रधान मंत्री नरेंद्र बोदी हूँ चाहे ग्रे मंत्री अमिट्शा उनके तमाम भड़काव बयान उपर खामोश रहता है सुनिए प्रधान मंत्री नरेंद्र बोदी ने कहा क्या और फिर मैं उसकी चर्चा करता हूँ कॉंग्रेस आतंगबाद को भी बोट बेंक की नजर से देखती है तुष्टी करण की द्रश्टी से देखती है और सिरफ कॉंग्रेस ही नहीं है अब तो ऐसी भाती-भाती के दल पैदा हुए है ये दल भी शौर्टकट की राजनिती में यकीन करते हैं उनको तो सत्ता की भुख भी जड़ा तेज है वो बोट बेंक की राजनिती करने पर उतारू है एपीजमेंट उस्टी करण के पुलिटिक्स में इंट्रेस्टेड है कुछ लोगों को बुरा न लग जाए अपनी बोट मेंक को दिक्कत न हो जाए इसलिए भैंकर से भैंकर आतं की घटना के बावजुद भी ये तुस्टी करण की राजनिती करने वाले सारे दल उनके मुह पे ताला लग जाता है चुपी साथ लेते हैं इतना ही नहीं जब कोड के अंदर मामले चलते हैं तो पिछले दरवाजे से उनी से मिले हुए लोग आतंगवादियों की पेरित्मी करने के लिए कोड के दरवाजे तक पहुँच जाते हैं तो राहूल गांदी की यही शिकायत है कि तमाम संस्थाएं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के सामने नतमस्तक हैं तो ऐसे में मुकाबला कैसे होगा और इसलिए मैं कह रहा हूँ कि राहूल गांदी भारत जोड़ो यात्रा करतो रहे हैं मगर इसका क्या परिणाव होगा हम नहीं जानते हैं ये बहुत ही जादा कठिन मुकाबला है ये ना भूले दोस्तों इस देश में चाहे जितने भी चुनाव हूँ चाहे बिहार की चुनाव उत्तर प्रदेश के चुनाव उत्तरा खंड के चुनाव और इस वक भी गुजरात और हिमाचल के चुनाव इन तमाम चुनावों में पूरी मशिनरी पूरी जो ताकत है वो भारती जनता पार्टी के पक्ष में है अब मैं आपको एक खबर देना चाहता हूँ जो आपके स्क्रीन्स पर इस खबर को ध्यान से देखिए आप जानते हैं गुजरात चुनावों में जो सीक्रिट ऐलेक्टोरल बांड्स हैं यानि गुप्त चुनावी चंदा करोडों रुपया जो है उसकी उगाही हुई उनमें से 94 फीसदी भाजपा की जेब में गए हैं जी यान ये खबर आपके स्क्रीन्स पर है दोस्तों और ये खबर में आपको बतलाना चाहता हूँ इस खबर के मुताबिक गुप्त चुनावी चंदे के जरिये कुल 173 करोड 174 करोड जो हैं उसकी उगाही हुई इसमें से भाजपा की जेब में गया 163 करोड उसी तरह से कॉंग्रिस की जेब में गया 10.5 करोड यानि की 10 करोड 50 लाक और आम आदमी पार्टी की जेब में गया सिर्फ 32 लाक अब आप मुझे बताइए 174 करोड में से तो 163 करोड भाजपा की जेब में गया है जो सीक्रिट एलेक्टोरल बॉन्स है उन में से अधिकतर पैसा गुप्त चुनावी चंदा जो अरुन जेटली लेकर आए थे वो भाजपा की जेब में जा रहा है तो ऐसे में मुकाबला वराबरी का कैसे हो सकता है ऐसे में कोई पुलिटिकल पार्टी जीत की सोच भी कैसे सकती है और बात यहां नहीं रुकती आपके स्क्रीन्स पर देश के ग्रह मंत्री आमिश्शा अभी हाली में उन्होंने एक बयान दिया था कि 2002 के दंगो में हमने कुछ लोग को सबक सिखाया चुनाव आयोग फिर भी खामोश रहा तो इस कारेक्रिम का मकसद क्या था इस कारेक्रिम का मकसद यही था कि एक तरफ जहां विपक्ष पर निजी हमले होते हैं और जब से राहुल गानी और दूसी तरफ भाच्पा का खुला खेल फरूखाबादी मकाबला बहुत मुश्किल है मगर अगर राहुल गान्दी वाकई काम्याब होते हैं तो आजाद भारत के इतिहास में ये आंदोलन ये यात्रा इतिहासिक बन जाएगी मैं आपको बताता हूँ क्यों वो इसलिए कि इससे पहले जितने भी आंदोलन रहे हैं अना आंदोलन, जेपी आंदोलन जितने भी आंदोलन रहे हैं मीडिया ने हमेशा आंदोलनों का पक्ष लिया है उसका साथ दिया है मगर पिछले आठ सालों में आप देख रहे होंगे शाहीन बाग मीडिया ने बदनाम किया किसानों का आंदोलन मीडिया ने बदनाम किया राहूल गांधी जो भारज जोड़ो यात्रा निकाल रहे हैं उस पर भी मीडिया लगातार निशाना साधता रहा यानि कि प्रचार तंत्र पिछले आठ सालों में तमाम आंदोलनों और यात्राओं के खिलाफ रहा है एक समाने में जब हरताल हुआ करती थी आंदोलन हुआ करती थी तो वो मीडिया की पहली हेडलाइन होती थी अब ना सिर्फ उसे कहीं पर कोने में दफन कर दिया गया है बलकि उसे बदनाम करने की कोई कसर नहीं छोड़ी जाती ये फर्खाया है और ये चुनौती है राहुल गांदी की अमिसार शेर्मा को दीजे अजासत नमस्कार अमस्कार